और ये मैंने lockdown में जो इसेंशियल पार्ट है ये दोनों पार्ट मंगाए थे और उसके बाद दिखाएगा रीडिंग एक आधा मिनट के बाद। मेरा अभी का लेवल है सत्तानवे जो ऑक्सीजन लेवल दिखा रहा है, और जो नीचे का eight double eight eight nine ऐसा कुछ जो दिखा रहा है वो जो है मेरे, और आपको देखने में थोड़ा सा सहूलियत हो इसलिए ये बटन अगर आप दबाएंगे तो यहाँ से भी देख सकते हैं आप। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त नितिन कुमार एक नए वीडियो के साथ। आज हमारा Flipkart से एक melodica बजाने का इंस्ट्रूमेंट है, उसका पार्सल आ चुका है। एक्चुअल में lockdown में हमारा जो वेस्ट जाने वाला टाइम है वो हम कैसे स्पेंड करते हैं ये एकदम मायने रखता है कि मेरे पास कैसियो का आठ सौ साठ I N B है, लेकिन मैंने एक एक्स्ट्रा कहीं ट्रैवल पे जाना हो तो बजाने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट आज मैंने लाया है उसका मैं रिव्यू करने वाला हूँ। ये रिव्यू अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। हर बार की तरह मैं विक्टर आइनॉक्स से मैं आपको दिखाऊंगा कि एक्चुअल में ये melodica होता क्या है। ये अभी अभी संडे मेरे एड्रेस पे ये मिला है, जो मेरे को आया है वो ग्यारह सौ रुपये का मात्र पड़ा है। इसमें सारा बॉक्स खाली है, सिर्फ उसका आप देख पा रहे होंगे वन थाउजेंड नाइन्टी नाइन है। ये मैंने क्यों ख़रीदा था, क्योंकि मेरे को अगर ट्रैवल करना है तो मेरे मोबाइल में भी एक ऐप है, मैं ऐसे ही दिन भर या हर दिन के दो घंटा उसके प्रैक्टिस करता हूँ, लेकिन मेरे को लगा कि उसका जो आवाज़ है एकदम अच्छी तरीके से आएगा, इसलिए मैंने ये मंगाया है। इसका हम रिव्यू आज देखेंगे। और ये हमें इस टाइम से मिलता है melodica, जो हवा से अपने फूक की वजह से ये आप बजा सकते हैं, लेकिन उसमें आपको बजाने का थोड़ा एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आप सिर्फ प्रैक्टिस करके ही ये बजा सकते हैं। ये रहा मेरा melodica, साथ आया है ये ईयर पाइप जो फूकने वाला है, ये हमने उसका रैपर हटा दिया है और इसके साथ मिलता है ये ब्लो पाइप। यहाँ से आप हवा फूकेंगे उसमें और उसके बाद ये बजेगा। लेने को तो कोई भी ले सकता है, लेकिन उसको आपको हारमोनियम या पियानो की जानकारी ज़रूरी है। ये हमने उसमें ब्लो पाइप बिठा दिया और हम अभी देखेंगे उसका आवाज़ आता कैसे है। ये जो मैंने melodica मंगाया था ये थर्टी टू की का है और मेरे को ग्यारह सौ रुपये में आया है। एक्चुअल में ये रही सा रे गा मा प ध नी सा, सा नी ध प म ग रे सा, ये करके है। और हमने उसमें ब्लो पाइप भी लगाया है, उसमें कुछ अक्षर लिखे हुए हैं और उसका जो वेट है वो ढाई सौ ग्राम का है सिर्फ। और जब हम बाहर कहीं ट्रैवल के लिए जाएंगे तो उसके साथ हम सफ़र करेंगे अभी इसके बाद का, तो हम देखते हैं इससे कौन सा कौन सा गाना हम बजा सकते हैं। एक गाने की रिहर्सल भी हम आपके लिए करेंगे। ये ज़रा ज़्यादा ही हवा की मांग कर रहा है। एक्चुअल में आपको बहुत फूकना पड़ेगा। आप बहुत सारा फूक के ये बजाएंगे तो आपको चक्कर आने लगेंगे, क्योंकि हम ब्लो एयर से जब भी कोई गाना बजाते हैं तो चक्कर आने लगता है। तो आप देखिए मैंने जो थोड़ा सा गाना सेट किया है उसमें बहुत सारी फूक की ज़रूरत आपको है।
अगर lockdown में आपका टाइम अच्छी तरीके से नहीं गुजर रहा है तो इस टाइप के इंस्ट्रूमेंट मंगा के आप घर पे बहुत सारा नॉलेज है ये आप ले सकते हैं। ये इंस्ट्रूमेंट जो मेरे हाथ में आप देख रहे हैं, इससे आपको मेडिटेशन होगा बहुत सारा, और आपके पास जो भी खाली टाइम है lockdown में वो आप यूज़ कर पाएंगे। अगर आप वेस्ट टाइम टीवी देखने में वेस्ट करेंगे तो बहुत सारा वेस्ट होगा। इससे अच्छा है कि कोई एक गाना, अपना जो इंडिया का एंथम है, अगर ये भी सीख पाएंगे तो ये आपके लिए बेहतर होगा। अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। मेरे को लगता है कि ये चीज़ें मेरे को सीखनी चाहिए, इसलिए मैं वो सीख रहा हूँ। ये व्लॉग अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। ये एकदम शॉर्ट वीडियो था अपना संडे का। अरे हाँ, मैं तो एक बात बताना भूल ही गया। एक्चुअल में इस lockdown पीरियड में मैंने दूसरा भी एक प्रोडक्ट जो Flipkart से मंगाया था वो है oximeter, जो मेरे को पड़ा है तीन सौ पैंतीस रुपये में। आप देख सकते हैं मैंने जो oximeter मंगाया था उसका जो एम आर पी उस पर लिखा है बारह सौ निन्यानवे रुपीज़ लिखा है, लेकिन ये oximeter मेरे को जो मेरा स्कीम है Flipkart का, Flipkart के तहत उसके लिए लगती है दो सेल जो मैंने पहले से बिठा के रखी है उसमें, ये सेल उसमें लगती है। lockdown में जो इसेंशियल पार्ट है ये दोनों पार्ट मंगाए थे। देखेंगे तो ऐसा स्टार्ट किया जाता है, उस पर मैसेज आएगा you are eight zero four, ये इसका मॉडल है शायद। ऐसा आएगा, ब्लैंक स्क्रीन आएगा, तो आपको उसमें आधा मिनट के लिए अपना उंगली डालना है जो भी फिट बैठता है, और उसके बाद दिखाएगा रीडिंग एक आधा मिनट के बाद। मेरा अभी का लेवल है नाइन्टी सेवन, ऐसा कुछ जो दिखा रहा है वो जो है मेरे, और आपको देखने में थोड़ा सा सहूलियत हो इसलिए ये बटन अगर आप दबाएंगे तो यहाँ से भी देख सकते हैं आप। Flipkart ऐप में आप देख सकते हैं मेरा जो ऑर्डर है, my orders, इसमें जो, और यहाँ लिखा है थ्री थ्री फाइव, ये आप देख सकते हैं थ्री थ्री फाइव, यानी ये मेरे को स्कीम अंडर मिला है। जो दो प्रोडक्ट मैंने आपको दिखाए ये मेरे को एकदम उचित दाम पे पड़े। एक्चुअल में हज़ार बारह सौ या डेढ़ हज़ार रुपये का ये मिलता है, लेकिन मेरे को ये लगता है कि ये इंपोर्ट किया गया है, शायद मेड इन चाइना प्रोडक्ट हो सकता है, लेकिन जो भी है मेरे को सिर्फ रीडिंग दिखाने से मतलब है। और इस व्लॉग में मैंने जो दो प्रोडक्ट आपके लिए रिव्यू किए थे, ये इसेंशियल है या नहीं है कमेंट में भी बता सकते हैं। ये व्लॉग अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना, इससे मेरा हौसला बढ़ता है।